पक्षिराज गरुजी की विने भाव से संपन्य वानी सुनकर सरल, सुष्ट, सुहर्द, विनीत भाविक वानी सुनकर काग वसुन्डिज्य को बड़ा अन्ध वान। बयवता सुमन परम उछाहा लाग कहे रगवति गुल्ण का। क्या कहने लगे। कैसे कैसे रामचरित प्रारंब हुआ। कहां तक यात्रा हुए। यहीं से यह 84 प्रसंग है। इसको कंठस्ट कर जाए। पूरा सुनहुतात जही कारण आयूं से लेकर पूरा कंठस्ट कर जाए। 84 प्रसंग दूसरी रतिममक था जब प्रसंग चित्न में आएगा, मन में आएगा, और रही में आएगा तो उसमें आप आनंदित रहेंगे। दोगते उतर आते रहेंगे। और ठीक है, महापुरुष लोग अलग अलग गरंथों का आश्रे करते हैं। देखिए, सारे गरंथ फल हैं। श्रिरामचरित मानस जी, मिक्स फलों का जूस है। सब फल हैं। अलग अलग फल। सुधार सुधार खाने से बहतर है। उत्तम है। श्रिरामचरित मानस जी के आश्रे में रहा जाए। सारल भी है। और एक कब भी लेंगे। तो जीवन मनुष्य का सुधार जाएगा। सिद्ध हो जाएगा। मंगल हो जाएगा। यह जो बचन है। प्रातस्मन्नी पुझ्य अखंडानन जी महाराज के। पुझ्य स्वामी जी महाराज। गीता जी भागवज जी और अनेक गरंद पुरान। सब सिद्ध ते। ब्रह्मचारि जी से वर्धावस्ता में श्रिगामतरित मानस का पारान सुन रहे ते। और वाबा आनन्द कर रहे थे। कोई गीता ध्याई महापरुशाद है। बोले स्वामी जी आपको तो सारे गरंद अद्वत ऐसा है। अब फिर आप ये रामतरित मानस का शमन कर रहे है। तो बोले महाराज सारे फल रखे हो डलिया में। और एक स्थान पर जग में सभी का जूस निकालके रखा गया हो। तो कोई भल खाएगा कि जूस पिएगा। तो जब सब रस को स्वामी जी महराज ने इसमें भर रखा है। तो मैं कहीं अलग-अलग पोथी पलटू। यही जूस पीता हूं आनन्द हो जाता है। यह बात समझ में आने चाहिए। तो कि सब को समझाईए ना अपने को समझाईए। क्योंकि कोई समझने को तया। बड़ी बात है कि हर आदमी समझाना चाहता है। हम आपको सुनाना चाहते हैं समझाना नहीं चाहते है। श्रीरामकता से नहीं है। प्रारंविक जीवन से हमारे परचाथ तंतर में भी लिखा रहता है। श्री राम कथा के सरच गायक प्रेम भूषण जी महराज के श्री मुक्त से राम कथा सुनिये शुरू से अविचार नहीं सविचार लिखा गया है सुनिये यूट्यूब पर भी चल रहा होगा आप सुन रहे हैं अस्थावाल एक बार लिख दिए आप देख रहे हैं तो मैंने कहा क्या देख रहे हैं प्रेम भूषण जी को देख रहे हैं हमारा स्कूल चेंज करिए लिखिए आप सुन रहे हैं प्रेम मुर्थी प्रेम भोषण जी की द्वारा शिरी राम कथा सुन रहे हैं जाना तो जाए कि सुन रहे हैं कि देख रहे हैं क्या देख रहे हैं तमाशा है क्या है कथा शवन की जाती है जिनके शवन कथा सुनने की है तो मेरे प्रभु ने कथा के प्रती रथी ये दूसरी भगती शवरियंबा को सुनाया श्री सदुगुर्दे भगवान के चरणों में कैसी निष्ठा? मान रहीत निष्ठा गुरुपद पंकज सेवा ती सरी भगती अमान चौथि भगती मम गुन गना अड़ाई करपटे ते दीदा अमान ये बात जानने के है साव और मानने के पिता के सनमुक पुत्र का मानने सदुगुर्दे भगवान के सनमुक शिष्च का मानने इसलिए अमान लिखा है मान रहीत रहकर गुरुपद पंकज सेवा कई लोग इसी में पूरी जिद्दगी उलजा देते हैं मेरे को कोई पूछता ही नहीं है हम घर में रहते हैं तो घर में घंटी लगी है घंटी बचती है मैं तो कभी गेट वट खोलता नहीं नजाने कव नाया होगा तो गेट खोलने के लिए कोई नो कोई आता है सेवादार लोग आते हैं कभी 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 कोई मेरे को जब कहा जाता है तो अभी खोलता है बैठे थे गेटे खोल देते अच्छा अच्छा कोल देते लेकिन कहीं भी रहे जो घर की मालकी नहीं वा आवाज लगाती है कौन आया अपने नहीं बोलते अपने बोले तो भसे नहीं जाने कौन आया वो मांगने वाला लेने वाला देने वाला नहीं करते जिसका अब ये ये हम लोग आश्रम पर है प्रातस्वानी पुज्य श्री महराज जी गुर्दे भगवान तो अपना 24 गंटे आनंद में वजन में रहते है लेकि श्री महराज जी अबारे 24 गंटा हम लोगों को पुए सब्धा नहो कवड किदर है गवशाले में क्या है अरे संद निमास में क्या है कौन कहा रुका है सब की चिंदा क्यों हो अब स्वामी का मुख्या का यही अपना कर्टब है कि सब जगह वैवस्ता को समझना होगा ठीक करना होगा यहाँ पर जो भी है सब के चित्त में ये बात रहने चाहिए जो कुछ भी हो रहा है और सरकार के पास सुपस्थित होना चाहिए यह अपने पास नहीं रहना चाहिए गुरुपद पंकज सेवा तीसरी भगती अमान दहकर गुरुजी के सामें चेले कमान नहीं आजकल चेला इसी ही परशान रहते हैं मुझे तो कोई पूछता ही नहीं है अरे खमाल है ठीक नहीं मेरे सरकार के श्रिमग बचने प्रभु कहते श्रबरी अमान से तीसरी भगती अमान चोथ भगती मम गुन गतर परही कपत तरदी गाव मेरे गुन समुहों को निश्कपट भाव से गाहे ये क्या है गा रहा है तो निश्कपट ता क्या है गाना गुन समुह का गान करना केवल गान करना अब एक्षा रहे देखे मैं इसका बार बार समर्ड करता हूँ संसार में किसी के हाँ भी किसी की भी किसी के लिए भी आप कुछ भी विवार करेंगे तो वो जीव आपकी चिंता अवश्य करेगा इसी तरह सुनते रहिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बिल आइकन को दबा दीजिए और पुन्य अर्जन के लिए अपनों में सेयर करिए अपनों को जापकी बिल आपकी बाल्चों है